first of all we will discuss what is an arthropod कोई भी ऐसा आनिमल जो के phylum arthropoda से बिलॉंग करता हो उसको arthropod कहते है अब यह phylum arthropoda क्या है यह basically एक phylum है जो के invertebrate से तालुक रखता है invertebrate ऐसे organisms होते हैं जिन में reed की हड़ी नहीं होती अब arthropoda invertebrate का सबसे बड़ा phylum है इसके अंदर बहुत सारे common animals मौझूद है जिसके अंदर lobster है, prawn है, insects है, spiders है, millipedes है, centripeeds है इसके लावा बहुत सारे दूसरे organisms इस phylum के अंदर शामिल है इस phylum के जो members है, ये तकरीबन हर किसम के habitat को represent करते है ये animal fly भी कर सकते है, ये animal जमीन के अंदर भी मौझूद है ये plants के पर भी मौझूद है, ये पहाड़ों पर भी मौझूद है, ये deserts के अंदर भी मौझूद है इसका मतलब ये है, कि हर किसम के habitat के अंदर ये जो phylum के members है, मौझूद है उसके लावा इस phylum के अंदर जो members है, उनके अंदर बहुत जादा ability है कि वो मौझूद के habitat के मताबक अपने आपको adjust कर सकें यानि इनके अंदर adaptations के लिए बहुत जादा variety मौझूद है उसके लावा आर्थरोपोर्ट जो है, इनकी जो body है, उसके उपर exoskeleton मौझूद है और इनके जो body parts है, इनकी जो appendages है, वो segmented है उसके लावा अगर हम इनके heart की बात करें, तो they have tube-like heart उसके लावा ये animal bilaterally symmetrical animals है bilaterally symmetrical animals ऐसे होते हैं, जिनको हम अगर divide करें तो these animals can be divided into two equal halves by passing an imaginary line through the central axis आम तोर पर जो animal bilaterally symmetrical होते हैं, ये active animals होते हैं उसके लावा तकरीबन 7 million के करें जो species हैं, वो phylum arthropoda से belong करती हैं और जमीन पर जो सबसे ज़्यादा काम्याब group है, वो arthropoda है, सबसे बड़ा phylum भी है और सबसे काम्याब group ही है, और इस phylum के अंदर insects भी शामल है, यानि अगर तमाम animals जिसके अंदर vertebrates और तमाम invertebrates शामल हैं, उनको एक तरफ रखा जाए, और सिरफ insects जो है, उनको एक तरफ रखा जाए, तो insects की तदादाद ज़्यादा होगी, और उसकी जो diversity है, वो बाकी animals उसके मकाबले में ज्यादा है, उसके लावा तक्रीबन एक million के करीब जो species हैं, वो अभी identify हो चुकी है, बहुत सारी species ऐसी हैं, जो के अभी identify होने वाली है, आर्थ रपोर्ड का जो exoskeleton है, इसके अंदर काईटन मौजूद होता है, ये जो काईटन है, ये इन animals को protect करता है, इसके बाड़ी से जो पानी है, उसके loss से बचाता है, और इनकी बाड़ी के अंदर dehydration नहीं होने देता, और extreme जो conditions हैं, उस extreme conditions में भी इनका जो survival है, उनको मुमकिन बनाता है, उसके लावा इनके अंदर extensive cephalization है, cephalization एक ऐसा phenomenon है, जिसके अंदर tendency toward formation of brain, इसका मतलब ये है, कि इनका जो nervous system है, वो highly developed है, जो vertebrate हैं, उनका nervous system developed है, आर्थरोपोर्ट जो है, इनका nervous system भी developed nervous system है, उसके लावा अगर इन animals की हम circulation की बात करें, इनका जो circulatory system है, उसकी बात करें, तो इनका जो circulatory system है, वो एक open circulatory system है, इनका जो heart है, वो hemo lymph को pump करता है, इनकी body के अंदर, जो open spaces होती हैं, जिनको sinuses कहते हैं, उसके लावा, इस phylum के वो member, जो के aquatic हैं, वो gills का इस्तवाल करते हैं, जो terrestrial arthropod है, उनके अंदर बकायदा tracheal system है, जो के respiration के लिए इस्तवाल होता है, तो phylum arthropoda, invertebrate, जो animals हैं, उनका सबसे बड़ा phylum है, सबसे diverse phylum है, सबसे successful group है, उसके लावा, इनकी जो body है, उसके अंदर segmentation है, और यह जो segmentation का जो component है, यह इनोंने अपने जो ancestors हैं, जो close relatives हैं, उनसे हासल किया है, जो के energy है, जो energy है, energy की body के अंदर भी segmentation मौझूद है, और इनके अंदर metameric segmentation है, metameric segmentation से क्या अवराद है, यह linear repetition है, body parts की, यानि एक जैसे body parts की, जो linear repetition है, उसको metameric segmentation कहते हैं, तो arthropods के अंदर metameric segmentation, इनकी जो appendages है वो segmented होती है इनका जो skeleton है उसके अंदर काइटन मौझूद है इनके respiration के लिए इनके अंदर gills मौझूद है और tracheal system मौझूद है और इस group के अंदर मुखतलिफ किसम के animals शामिल है ऐसे animals भी शामिल है जिसके अंदर 3 pairs of legs है ऐसे भी animals है जिनके अंदर 4 pairs of legs है और ऐसे भी है जिनके अंदर जो appendages की तदाद काफी ज्यादा है